आप देख रहे हैं वीद संसार और दोस्तो आज हम अपने इस वीडियो में आपको बताएंगे जंगली देवी मादा मंदर के राज के वारे में लेकिन दोस्तो इससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप हमारा अगला आने वाला वीडियो सबसे पहले देख सकेगे दोस्तो उत्तरप्रदेश स्थित कानपूर के कदवई नगर के जंगलों में बसा है एक खास मंदिर जंगली देवी का मंदिर जो लोगों की आस्था का केंद्र है बतादे कि जंगलों में स्थित होने की वज़े से इस मंदिर का नाम जंगली देवी पड़ा आपको जानकर पहरानी होगी कि इस मंदिर का इदिहास 11,000 साल से भी पुराना है और काफी रोचक है तो दोस्तों ये बात करते हैं कि कब हुआ जंगली देवी मंदिर का निर्माण इस मंदिर का निर्माण बगाही गाओं की राजा भोग द्वारा 838 इस्विय में कराया गया था आलवचकों का मानना है कि कुछ समय बाद या मंदिर स्वयब नस्च हो गया था वहीं गाओं के एक नागरिक ने अपने घर की खुदुवाई करवाते समय उसे एक तामपत्र तथा प्रतिमा मिली और पत्थरल मिला जिसे उसने पुरतत्व भिवाग को सौंब दिया था दूसरी और अगर पुरानिक मानेताओं की बाने तो कहानी इस प्रकार है कि एक बुजरुक को मा ने सपने में दर्शन दिये और तामपत्र और प्रतिमा वहीं सापित करने की चिताबनी देडा ली वहीं गाववासियों ने मिलकर वहाँ एक छोटा सा मंदिर बनवाया जिसका नाम रखा गया जंगला देवी मंदिर यू तो पहले पहल लोग जंगली जानवर के भहसे इस मंदिर में जाया नहीं करते थे क्योंकि मंदिर के पास बने तलाव में जंगली जानवर पानी पीने आया करते थे समय के साथ सा धीरे धीरे तलाव सुकता चला गया पर आवादी बढ़ने लग गई और फिर लोग यहां आकर पूजा करने लगे यही नहीं साधू संतों ने भी वहाँ अपना डिरा जमा लिया साथ ही अपसी योग से मंदिर का निर्मान हुआ दूर दूर से दर्शनों के लिए भगण आते हैं बता दे कि 1980 में इस मंदिर में अखंड जोती जल रही है माननता यह है कि इस जोती को जलाय रखने में योगदान देता है उसकी हर तरह की मनोकामनाई जरूर से पूरी होती है दोस्तों आपको बताते हैं कि जंगली देवी मंदिर में बदलता है माता का रंग इस वारे में दिस्तार से अन्य मानताओं के अनुसार जो कोई भक्त, पूरी शद्दा और आस्ता के साथ माता के समक्ष अपनी कामना रखते हैं तब माता अपना रंग बदल कर जरूर से संकेत देती हैं जिससे यह पता चलता है कि भक्त के मनों कामना इन चल्दी पूरी हो जाएंगी इसके इलावा यहां के लोगों की मानिता है कि मंदिर के पास बनी एक नाली पर एक इंट रखने के बाद वहीं इट अपने घर के निर्माण में लगाएं तो वै दिन धुगनी और राजचोगनी तरक्की करता है भक्तों का तो यह भी मानना है कि नवरात्री के छटे दिन यहाँ पर खजाना बाटा जाता है और तामे के सिके दिये जाते हैं तो दोस्तो यह था जंगली देवी माता के मंदिर के रहसे के बारे में तो दोस्तों आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कीजेगा और अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद नहीं आया तो गर पर आप हमारी गलतियां हमें ज़रूर बताईएगा हम जल्दी लोटेंगे एक नए और रोमांचक वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद